नमस्कार मित्रों, भक्त बड़ा है या भगवान, इस विषय पर लगभग सभी विद्वानों का एक ही मत है कि भक्ति की शक्ति भगवान से बड़ी होती है और भगवान सदैव अपने भक्तों की भावना के अधीन रहते हैं। और इसी भावना के अधीन होकर कई बार ऐसा देखा गया है कि भगवान विधि के विधान के विपरीत भी कार्य कर जाते हैं। वो सर्वेश्वर जो किसी के भी वश में नहीं होते, वो भक्त की भावना के अधीन होकर रह जाते हैं। और श्री राम के जीवन की अमृत कथा भक्त और भगवान के इस अनुपम मिलन के बिना अधूरी है। जहां भक्त और भगवान के बीच का अंतर मिट जाता है, जहां भक्त सामर्थ्यवान है परंतु भगवान असहाय से दिखाई देते हैं। भक्त और भगवान के दिव्य प्रेम की इस अनुभूति के बिना राम कथा संभव नहीं है, जिसमें भावनाओं का वो आवेग है जिसमें कोई भी हृदय विचलित हुए बिना नहीं रह पाता। और जो भावनाओं के इस सागर में डूब जाता है वो फिर कभी भी उबरता नहीं है। भगवान अपने भक्त की देखभाल उसी प्रकार करते हैं जिस प्रकार एक माता अपने शिशु की देखभाल करती है। जिस प्रकार एक माता अपने शिशु की बाल क्रीड़ाओं का आनंद लेती है, उसी प्रकार भगवान भी अपने भक्त की लीलाओं का आनंद लेते हैं और उसकी प्रशंसा करते हैं। जब सुग्रीव भगवान श्री राम का भेद जानने के लिए हनुमान जी को भेजते हैं तो हनुमान जी एक ब्राह्मण के वेश में भगवान श्री राम पर अपनी विद्वता जमाने का पूरा प्रयास करते हैं। भगवान श्री राम हनुमान जी की इस चतुराई को जानते हैं और मन ही मन आनंदित भी होते हैं और वो एक साधारण मनुष्य की भांति अपना परिचय हनुमान जी को देते हैं। भगवान श्री राम का परिचय जानने के बाद जब हनुमान जी को अपनी भूल का एहसास होता है तो भगवान श्री राम से अपनी इस गलती के लिए या अपने वचनों के लिए क्षमा मांगते हैं, लेकिन भगवान श्री राम उनके ज्ञान की प्रशंसा ही करते हैं। भक्त का भगवान पर अटूट विश्वास ही भक्त और भगवान के बीच के संपूर्ण अंतर को मिटा देता है और उस समय भक्त का वचन भगवान का वचन हो जाता है। और इसका सबसे जीवंत उदाहरण अंगद है। अंगद भगवान श्री राम की ओर से रावण को यह वचन देता है कि रावण की सभा में उपस्थित तमाम योद्धाओं में से कोई भी यदि उसके पैर को उठा देता है तो भगवान श्री राम, वो राम जो सर्वशक्तिशाली हैं, वो राम जो कालों के काल हैं, वो राम जो त्रिलोक के स्वामी हैं, वो राम जो अपराजेय हैं, वो अपनी हार स्वीकार कर अपनी लंक, अपनी पूरी सेना के साथ अब लंका से वापस चले जाएंगे। ये भक्ति की वो पराकाष्ठा है जो भगवान को भक्त के वचन की आन रखने पर विवश कर देती है।
अपनी अटूट भक्ति के कारण ही हनुमान जी भी अपने आराध्य भगवान श्री राम के लिए सर्वसमर्थ सिद्ध हुए। भगवान श्री राम स्वयं समर्थ होते हुए भी अपने भक्त का मान बढ़ाने के लिए अपने प्रताप के द्वारा अपने समस्त कार्य अपने भक्त हनुमान जी से ही करवाते हैं, ताकि इस संसार में भक्त भी भगवान की तरह ही लोगों के हृदय पर अपनी एक अटल छाप छोड़ सके और वो इस संसार में सदैव के लिए पूजनीय हो जाए। राम कथा में यदि सबरी माता का प्रसंग ना आए तो राम कथा अपूर्ण ही लगती है। माता शबरी भक्ति की उस दिव्यता को प्रदर्शित करती हैं जिसके आगे स्वयं राम भी नतमस्तक हो जाते हैं। अगर आप देखें तो यह भक्ति की वह स्थिति है जिसमें भक्त सांसारिक दृष्टि से पागल सा दिखाई देने लगता है। वह भक्ति की उस चरम स्थिति पर पहुंच जाता है जहां लौकिक शिष्टाचार को भूलकर उसकी समस्त भौतिक चेतना सुप्त हो जाती है। और भक्ति की इस चरम स्थिति पर पहुंच चुकी माता शबरी के जूठे भेर राम उसी भाव से खाते हैं जिसमें लौकिक शिष्टाचार की अपेक्षा प्रेम की प्रबलता है। और अगर आप देखें तो शबरी भी या भक्त भी अपने भगवान को इसी भावना के साथ कि कोई भी कड़वा फल हमारे आराध्य को अर्पित ना हो जाए, इसलिए चख कर जूठे बेर भगवान को अर्पित करना उस दिव्य भक्ति की उस दिव्य प्रामाणिकता को उजागर करता है जिसके आगे भगवान श्री राम भी आत्मविभोर उठते हैं। वो भगवान श्री राम जो अत्यंत धैर्यशील हैं, वो भी आत्मविभोर हो जाते हैं और सबरी के आगे हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं। शायद इसीलिए भक्त की महिमा भगवान से बड़ी है। और मेरा ऐसा मानना है कि भक्त के बिना भगवान अधूरे ही हैं। जिस प्रकार भक्त की पहचान भगवान होते हैं, उसी प्रकार भगवान की पहचान भी तो भक्त ही होता है। और भगवान श्री राम इन दोनों चरित्रों को चरित्रार्थ करते दिखाई देते हैं, क्योंकि श्री राम भक्त भी हैं और भगवान भी। जय श्री राम।